Hello friends, welcome to funny GK tricks. दोस्त आज हम बात करने वाले हैं भारतीय इतिहास के स्रोत के बारे में, इंडियन हिस्ट्री के सोर्स के बारे में पढ़ेंगे। आखिर हमें जो इतिहास है, भारतीय इतिहास है, उसकी जानकारी कहाँ से मिलती है, उसके लिए हमको ये भारतीय इतिहास के सोर्स के लेक्चर को समझना जरूरी है। और यह हमारा पहला लेक्चर होगा हिस्ट्री का, और इसी से ही हम धीरे धीरे करके बाकी वीडियो भी डालते जाएंगे। और ये पहला पार्ट है तो इसको भी बहुत अच्छे से समझना है। और आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो भारतीय इतिहास के स्रोत हैं ये कितना इंपॉर्टेंस है हमारे हिस्ट्री के लिए। तो ठीक है दोस्त, हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अच्छे से हम लोग समझते हैं कि भारतीय इतिहास के स्रोत आखिर क्या हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्त स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो दोस्त सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो भारतीय इतिहास है, भारतीय इतिहास को कितने भागों में बांटा गया है। तो भारतीय इतिहास को बांटा गया है तीन भागों में। पहला है प्राचीन इतिहास, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं Ancient history. दूसरा है मध्यकालीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास को बोला जाता है मीडिएवल हिस्ट्री। और तीसरा है आधुनिक इतिहास, जिसे हम लोग बोलते हैं modern history. ठीक है, तो क्लियर है ये तीन चीज। अब देखिए मैं कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ जिसमें आपको देखना मजा आएगा। ठीक है, तो दोस्त जो है ना, हमारा भारत का जो कुल क्षेत्रफल कितना है, 32,87,263 है, ठीक है, किलोमीटर है। जो विस्तृत भारत को पुराणों और महाकाव्यों में क्या कहा जाता है, भारतवर्ष कहा जाता है। ठीक है, जिसे हम भारत कहते हैं, और महाकाव्यों और पुराणों में उसे क्या कहा जाता है, भारतवर्ष कहा जाता है। जबकि इसे यूनानियों ने क्या कहा है, इंडिया कहा है। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग शब्द है इंडिया शब्द। अगर आप लोग बोलते हो कि आप लोग इंडिया में रहते हो, ये इंडिया शब्द किसने दिया है, वो यूनानियों ने दिया है। ठीक है, और जो मुस्लिम इतिहासकार है, मुस्लिम इतिहासकार इसे क्या कहते हैं, हिंदुस्तान कहते हैं। और जबकि जैनी लोग जो है ना, जैनियों लोग इसे जम्बूद्वीप कहते हैं। तो जैनी द्वीप इसे जम्बू द्वीप कहते हैं। तो देखिए तीन चीज आपको मालूम चले कि भारतवर्ष किसने कहा गया है, भारतवर्ष किसमें, महापुराणों काव्यों में कहा, महाकाव्यों में क्या कहा गया है, और यूनानियों ने इसे क्या कहा गया है, इंडिया कहा गया है। और हिंदुस्तान किसने कहा है, मुस्लिम इतिहासकारों ने कहा है। और जैनियों ने क्या कहा है, जम्बू द्वीप कहा गया है। दोस्त क्या है, देखिए जो राजा दुष्यंत थे, राजा दुष्यंत के जो पुत्र थे भरत, तो भरत के नाम पर ही क्या क्या रखा गया है, इस भारत का नाम भारत रखा गया है। ठीक है, तो समझ में आ गया आपको, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग जानते हैं जो भारतीय प्राचीन इतिहास है, हमारा प्राचीन इतिहास के जो सोर्स हैं वो हमें किस तरीके से कितने पार्ट्स में पढ़ना और कहाँ कहाँ से हमको ये जो है इतिहास की जानकारी मिलती है। सबसे पहले हम लोग वो जान लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं, हमें जो भारतीय इतिहास की जानकारी मिलती है वो तीन तरीके से मिलती है। पहला है साहित्यिक साक्ष्य से। जो साहित्यिक साक्ष्य है मतलब साहित्यिक स्रोत बोल दो आप लोग, तो ठीक है, जो साहित्यिक साक्ष्य से मिलती है हम लोग, और पुरातात्विक साक्ष्य और विदेशी यात्रियों के विवरण से। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग जो बात जो वो बात करेंगे साहित्यिक साक्ष्य के बारे में, मतलब कि साहित्यिक स्रोत के बारे में। तो साहित्यिक स्रोत के अंदर जो आता है वो आते हैं धार्मिक साहित्य और धर्मनिरपेक्ष साहित्य, जिसे लौकिक साहित्य भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो आज हम लोग जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो साहित्यिक स्रोत हैं, साहित्यिक स्रोत के बारे में ही पूरा डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो अगली वीडियो आएगी वो आएगी पुरातात्विक स्रोत के बारे में, और उसके बाद जो अगली वीडियो आएगी वो आएगी विदेशी यात्राओं के विवरण में। तो टोटल 3 पार्ट्स में हम लोग इसको जो सोर्स है उसको कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग जो है साहित्यिक स्रोत को हम लोग स्टार्ट करते हैं और अच्छे से समझते हैं। दोस्तों जो साहित्यिक स्रोत है उसको 2 भाग में बांटा दिया है, मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्त सबसे पहले बात करते हैं धार्मिक साहित्य के बारे में। तो जो धार्मिक साहित्य है उसके अंदर आते हैं वेद, हमारे वेद, चारों वेद आते हैं, जैसे कि ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। जिसमें जो सबसे पुराना जो वेद है वो है ऋग्वेद, और जो सबसे नया है वो अथर्ववेद है। तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो एक एक करके अब हम लोग सारे वेदों को पढ़ते हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसको भी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग ऋग्वेद के बारे में। तो ऋग्वेद के कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं हम लोग उसको पढ़ते हैं। तो दोस्त जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में 10 मंडल हैं, ठीक है, और 8 अष्टक हैं और 10,462 मंत्र हैं तथा 1028 सूक्त हैं, ठीक है। और जो इसकी रचना कब हुई है, देखिए जो इसकी रचना हुई है वो 1500 से 1000 ईसा पूर्व हुई है, ठीक है, ईसा पूर्व हुई है, ना कि ईस्वी हुई है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। इसका जो दूसरा एवं सातवां मंडल है वो सबसे प्राचीन है, मतलब कि जो दूसरा और सातवां मंडल है ना वो सबसे पुराना है, सबसे Ancient है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा आप लोग। पहले व 10वें मंडल के को बाद में जोड़ा गया है। दोस्त जो पहला मंडल है और ऋग्वैदिक में जो 10वां मंडल है इनको क्या करा है, बाद में जोड़ा गया है, जबकि सबसे जो पुराना मंडल था वो कौन सा था, दूसरा व सातवां मंडल था। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ऋग्वेद के 9वें मंडल में सोमरस की चर्चा की गई है, ठीक है। और जो 10वें मंडल है, 10वें मंडल के पुरुषोक्त में पहली बार वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है। तो पहली बार वर्ण व्यवस्था का उल्लेख कौन से मंडल में मिलता है, ऋग्वेद के 10वें मंडल में मिलता है, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद जो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, गायत्री मंत्र के बारे में बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। तो जो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है वो तथा देखिए एक चीज और है, गायत्री मंत्र तथा जो बावन अवतार है, बामन अवतार का जो उल्लेख है इसी वेद में मिलता है। तो बामन अवतार और गायत्री मंत्र का उल्लेख हमें किस में मिलता है, वो मिलता है किसमें, ऋग्वेद में, ठीक है। तो क्लियर होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब हम लोग अगले वेद के बारे में बात करते हैं। अगला वेद आता है सामवेद, ठीक है। जो सामवेद है, सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि जो संगीत का जनक कौन से वेद को कहा जाता है, तो वो सामवेद को कहा जाता है। जो हमारा सॉन्ग वगैरह, ये गाना वगैरह जो सब निकला है ना, वो ऋग्वेद से ही निकला है, ठीक है। तो ये चीज़ समझिएगा आप। उसके बाद जो इसकी जो कुल श्लोक कितने हैं वो हैं 1549 श्लोक हैं, श्लोक इनको ऋचाएं भी बोलते हैं, में से मात्र 75 ही नए हैं। 75 मतलब कि जो 75 हैं वो नए श्लोक हैं इसके अंदर, ठीक है। शेष ऋग्वेद से ही लिए गए हैं। ये क्या गए हैं, लिए गए हैं, तो जो बाकी जो है ना वो क्या किससे लिए गए हैं, ऋग्वेद से ही लिए गए हैं बाकी श्लोक, ठीक है, क्लियर। इसमें यज्ञों के अवसर पाए गए हैं, ठीक है। और जो यज्ञ में जो मंत्र, देखिए जब यज्ञ होता है ना, तो यज्ञ में जो मंत्र होते हैं तो वो मंत्रों का संग्रह भी हमको किस वेद में मिलता है, सामवेद में भी मिलता है, ठीक है। तो ये इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं हम लोग यजुर्वेद के बारे में, ठीक है। तो यजुर्वेद है, यजुर्वेद एकमात्र ऐसा वेद है जो पद और गद्य दोनों में है, ठीक है। तो एकमात्र ऐसा कौन सा वेद है जो पद और गद्य में दोनों में है, तो वो है यजुर्वेद, ठीक है। इसमें यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का वर्णन मिलता है और यह वेद दो भागों में है, पहला कृष्ण यजुर्वेद और दूसरा शुक्ल यजुर्वेद, ठीक है। जो शुक्ल यजुर्वेद के जो रचयिता हैं वो है वाजसनेयी के पुत्र याज्ञवल्क्य हैं, ठीक है। तो वाजसनेयी के जो पुत्र हैं याज्ञवल्क्य, वो शुक्ल यजुर्वेद के रचयिता हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि याज्ञवल्क्य हैं जो वो किस वेद के रचयिता हैं, वो हैं शुक्ल यजुर्वेद के, ठीक है, क्लियर। उसके बाद इसे वाजसनेयी संहिता भी कहा जाता है। तो वाजसनेयी संहिता किसे कहा जाता है, यजुर्वेद को ही कहा जाता है, ठीक है। तो इसको याद रखना आप लोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, तो अच्छे से आप समझिएगा। इसके बाद बात करते हैं अथर्ववेद के बारे में। तो दोस्त जो अथर्ववेद है, अथर्ववेद में टोटल 20 मंडल हैं, 731 ऋचाएं हैं तथा 5987 मंत्र हैं, ठीक है। इसका जो मुख्य विषय है वो तंत्र मंत्र, जादू टोना, रोग निवारण, प्रेम विवाह, राजकर्म इत्यादि के बारे में हमको अथर्ववेद में मिलता है, ठीक है। तो जादू टोना वगैरह तो आप सब जानते हैं, तंत्र विद्या, ये सब हमको अथर्ववेद से मिलता है, ठीक है। तो ये अथर्ववेद से इसकी जानकारी मिलती है। इसके बाद बात करते हैं ब्राह्मण, ठीक है। तो ब्राह्मण क्या, देखिए जो सभी वेदों के अलग अलग ब्राह्मण होते हैं, ठीक है, जो कि वेदों को सरल तथा गद्यात्मक व्याख्या करते हैं, ठीक है। और उसके बाद ऋषियों द्वारा रचित ये ब्राह्मण कर्मकांड की पद्धति का उल्लेख करते हैं। दोस्त जो कर्मकांड की पद्धति रहती है वही ब्राह्मण क्या करते हैं, उसका उल्लेख करते हैं। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग वेदांग के बारे में। दोस्त जो वेदांग है, वेदांग वेदों का अर्थ ठीक से समझने के लिए वेदांगों की रचना हुई है। आखिर वेदांग की रचना क्यों हुई है? वेदों का अर्थ ठीक से समझने के लिए। दोस्त जो वेदांग है वो 6 हैं प्रकार के हैं। क्या कौन कौन से? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। तो ये 6 प्रकार के क्या है, वेदांग है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं अरण्यक के बारे में। जो अरण्यक के जंगलों में लिखे जाने के कारण इन्हें अरण्यक कहा गया है। तो दोस्त अरण्यक इनको क्यों कहा गया है? जंगल में लिखे जाने के कारण, क्योंकि ये इनका जो लिखा गया था इनको जंगल में लिखा गया था, ठीक है।
इनका जो विषय वस्तु आध्यात्मिक एवं दार्शनिक चिंतन है। इनकी रचना ब्राह्मण ग्रंथों के बाद हुई है। तो ब्राह्मण ग्रंथों के बाद किसकी रचना हुई है? वो अरण्यक की हुई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। इसके बाद बात करते हैं हम लोग उपनिषद की, ठीक है। ये वैदिक ग्रंथों के अंतिम भाग हैं। वैदिक ग्रंथ के अंतिम भाग है कौन? उपनिषद, ठीक है। इनमें आध्यात्मिक तथा दर्शन के ग्रह रहस्यों का विवेचन होता है। वेदों के अंतिम भागों होने के कारण इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। तो दोस्त कितना इंपॉर्टेंट है, वेदांत आखिर किसको कहा जाता है? उपनिषद को ही कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए क्यों कहा जाता है, तो वेदों के अंतिम भाग होने के कारण इन्हें वेदांत कहा जाता है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा आप लोग। इसके बाद बात करते हैं सूत्र साहित्य के बारे में। इनमें मनुष्य के कर्तव्यों, वर्णाश्रमों, व्यवस्था एवं सामाजिक नियमों का उल्लेख किया गया है। इनकी जो संख्या है वो 3 है, स्रोत, ग्रह तथा धर्मसूत्र। तो ये 3 प्रकार के सूत्र हैं, ठीक है, क्लियर। I hope आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं दोस्त स्मृति के बारे में। दोस्त इनकी जो रचना है, रचना सूत्रों के बाद हुई है उसके, और मनुष्य के पूरे जीवन काल से संबंधित विभिन्न क्रियाकलापों की जानकारी मिलती है। इन्हें धर्मशास्त्र भी कहा जाता है। अब देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि धर्मशास्त्र किसे कहा जाता है, तो स्मृति को कहा जाता है। देखिए कितने अच्छे अच्छे पॉइंट हमको जानने के लिए मिल रहे हैं और कितना इंटरेस्टिंग लग रहा है कि हाँ आखिर हमें ये जो इतिहास की जानकारी इन्हीं से मिलती है। अभी देखिए ये तो फर्स्ट लेक्चर है ना आपको, तो काफ़ी हद तक आपको इसमें इंटरेस्ट आएगा, लेकिन अगली जो वीडियो देखोगे ना 2-3, उसमें आपको बहुत इंटरेस्ट आएगा और हिस्ट्री आपको बहुत अच्छी लगने लगेगी, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग अच्छे अच्छे से पढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट देखते हैं, अगला पॉइंट है हमारा मनुस्मृति के प्रमुख भाष्यकार मेधातिथि, कुल्लुक भट्ट तथा गोविंद राज तथा याज्ञवल्क्य के स्मृति के टीकाकार विज्ञानेश्वर व विश्वरूप अपारक हैं आदि हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं जो मनुस्मृति तथा याज्ञवल्क्य स्मृति है वो सबसे प्राचीन है। देखिए ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि सबसे प्राचीन स्मृति कौन सी है, तो वो है मनुस्मृति और याज्ञवल्क्य स्मृति, ठीक है, क्लियर। चलिए अब और कुछ बात करते हैं। अब बात करते हैं हम लोग महाकाव्य के बारे में। जो महाकाव्य है वो महर्षि वाल्मीकि ने संस्कृत में पहली और दूसरी सदी के दौरान रामायण की रचना की थी, ठीक है। पहली और दूसरी सदी के दौरान ने रामायण की रचना करी थी। उसके बाद प्रारंभ में इसमें 600 श्लोक थे, जो कालांतर में 1200 और फिर 2400 हो गए हैं, ठीक है। तो 24,000 श्लोकों होने के कारण इसे चतुर्विंश सहसी संहिता भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है। चलिए इसके बाद जो रामायण है, रामायण में सात कांडों में विभाजित है। बालकांड, अरण्यकांड, कांड, किष्किंधा कांड और सुंदरकांड और युद्धकांड, युद्धकांड को बोला जाता है लंका कांड और उत्तराखंड, ठीक है। तो ये 7 कांडों में विभाजित है। दोस्त एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा, ये जो है ना जो महर्षि वाल्मीकि है ना, महर्षि वाल्मीकि जो रामायण है उसमें आपको जो है वो 8 कांड का वर्णन है, जबकि जो जहाँ पर तुलसीदास जी हैं, तुलसीदास जी 7 कांडों का वर्णन बताते हैं। वो इसलिए बताते हैं, जो वाल्मीकि है ना, महर्षि वाल्मीकि ने जो लवकुश हैं राम जी के पुत्र, तो उसको लवकुश कांड है एक, वो भी उसमें जोड़ दिया है। और यहाँ पे जो है ना तुलसीदास जी ने उसके बारे में नहीं बताया है, तो उनने उनका जो आखिरी कांड है वो उत्तराखंड है, तो ये उत्तरकांड है, तो ये भी आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको लिख के नहीं बताया, लेकिन आपको समझ लेना, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं महाभारत के बारे में, ठीक है। तो महाभारत की रचना चौथी सदी में महर्षि व्यास ने की थी। महर्षि वेदव्यास जी बोला जाता है, वो वेदव्यास भी बोला जाता है, ठीक है। इनको प्रारंभ में इसमें 8800 श्लोक थे, जिसे जय संहिता कहा जाता था। तो दोस्त जो 8800 श्लोक थे उसे क्या कहा जाता था? जय संहिता कहा जाता था, ठीक है। श्लोक की संख्या 24,000 होने पर इसे भारत कहा जाने लगा तथा गुप्त काल में श्लोक की संख्या 1 लाख होने पर इसे महाभारत कहा जाने लगा। देखिए कितना इंपॉर्टेंट आपको ये पूरा पैराग्राफ लगा होगा। देखिए एक बार मैं अच्छे से आपको समझाता हूँ। देखिए क्या था, जब इसे 8800 श्लोक थे तब इसे क्या कहते थे? जय संहिता कहते थे। जब इसमें श्लोक कितने हुए? 24,000 हुए, तो इसे भारत कहा जाने लगा। जब इसके जो श्लोक के 1 लाख होने पर क्या कहा जाने लगा इसे? महाभारत। तो देखिए नई चीज जानने को मिली ना आप लोग को, ठीक है। तो चलिए अगला पॉइंट क्या है हमारा, महाभारत 18 पर्वों में विभाजित है। आदि, सभा, वन, विराट, उद्योग, भीष्म, द्रोण, कर्ण, शल्य, सौप्तिक, स्त्री, शांति, अनुशासन, अश्वमेघ और आश्रमवासी, मौसल, महाप्रस्थनी, स्वर्गारोहण, ठीक है। तो इतने पार्ट्स में आपको मतलब ये विभाजित है पर्वों में, ठीक है। उसके बाद जो महाभारत का जो प्रारंभिक उल्लेख है वो अश्वलायन ग्रह सूत्र में मिलता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब बात करते हैं जो पुराण है, पुराण की रचना कब हुई थी? वो 5वीं सदी ईसा पूर्व से चौथी सदी ईसा ईस्वी के मध्य हुई थी, ठीक है। सर्वाधिक जो प्राचीन पुराण है वो है मत्स्य पुराण तथा विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण, मत्स्य वायु ब्राह्मण और भागवत पुराण ऐतिहासिक महत्व के हैं, ठीक है। और जिनमें राजाओं की वंशावलियां मिलती हैं। दोस्तों जो ये जो बाकी जो मैंने जितने भी पुराण के नाम बताए हैं, इनसे क्या कर जो है हमारे इतिहास की जानकारी मिलती है, जो राजाओं के बारे में, जैसे कि गुप्त साम्राज्य हो गया, मौर्य साम्राज्य, तो इन सब की जो जानकारी है ना वो हमें इन पुराणों से मिलती है, ठीक है। तो ये पुराण इसलिए इंपॉर्टेंट है। टोटल कितने पुराण है? 18 पुराण है, ठीक है। जो मत्स्य पुराण है मत्स्य पुराण से हमें सातवाहन वंश के बारे में मालूम चलता है। और जो विष्णु पुराण है उससे हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में मालूम चलता है, ठीक है। और जो वायु पुराण है, वायु पुराण से हमें गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो आप जब आगे हिस्ट्री में जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ना गुप्त वंश और मौर्य वंश और ये आपको सातवाहन वंश वगैरह पढ़ाऊंगा, तो आखिर जब मैं पढ़ाऊंगा ना तो आपको पता चलेगा कि इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिली है, ठीक है। तो वो पुराणों से मिली है, क्लियर। उसके बाद मार्कंडेय पुराण में दुर्गा सप्तशती से और सप्तशती से तथा अग्नि पुराण से हमें तांत्रिक पद्धति से संबंधित है। तो अग्नि पुराण से हमें तांत्रिक पद्धति के बारे में पता चलता है, ठीक है। उसके बाद जो गणेश पूजा का जो प्रथम उल्लेख है वो हमें अग्नि पुराण में मिला। आप देखिए गणेश पूजा का भी हमें जो उल्लेख कहाँ से मिला, अग्नि पुराण से मिला। उसके बाद जो पुराणों की संख्या है वो 18 है, जैसे कि आपको ये दिख रहे होंगे ब्रह्म पुराण, पद्म पुराण, विष्णु पुराण, शिव पुराण, भागवत पुराण, नारद पुराण, मार्कंडेय पुराण, अग्नि पुराण। तो टोटल इस प्रकार से 18 पुराण है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं। तो दोस्त अभी ये सिर्फ हम लोग धार्मिक साहित्य के बारे में बात कर रहे हैं, अब धर्मेतर साहित्य के आगे के लिए हम लोग बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब एक चीज़ और धार्मिक साहित्य में और आता है, ये है बौद्धिक साहित्य, ठीक है, बौद्ध साहित्य। तो दोस्त जो जातक तथा पीटक हैं, पीटक बौद्ध साहित्य के प्रमुख भाग हैं। तो जातक और पीटक किसके भाग हैं, बौद्ध साहित्य के। तो जातक में गौतम बुद्ध के पूर्वजन्म से संबंधित लगभग 550 कहानी है, ठीक है। जो पूर्व जन्म है ना बुद्ध भगवान का, उनसे 550 कहानी है किसमें, जातक में, जिनसे ईसा पूर्व 5वीं सदी से दूसरी सदी तक की सामाजिक और आर्थिक स्थितियों का पता चलता है। किससे, जातक से, ठीक है, क्लियर। उसके बाद जो त्रिपिटक है, त्रिपिटक सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ है जिनकी रचना बुद्ध के निर्वाण प्राप्ति के बाद हुई थी, ठीक है। जो पीटक है, पीटक 3 है, कौन से, सुत्त पीटक, विनय पीटक और अभिधम्म पीटक, ठीक है। इसके बाद दोस्त एक चीज और बता दूं, धम्म आप शब्द सुनते होंगे कि धम्म क्या है। बौद्ध धर्म में जो ना धम्म है ना, धम्म को ही धर्म बोला जाता है, ठीक है। तो वो आप समझेंगे, मैं अभी आपको समझाऊंगा। इसके बाद जो त्रिपिटक से ईसा पूर्व शताब्दियों के भारत के सामाजिक धार्मिक स्थितियों पर प्रकाश पड़ता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं जैन साहित्य के बारे में, ठीक है। तो जैन साहित्य को भी हमको समझना जरूरी है। प्राचीन जैन ग्रंथों को पूर्व कहा जाता है। जो प्राचीनतम जैन ग्रंथ है उनको क्या कहा जाता है, पूर्व कहा जाता है, जिसमें महावीर के सिद्धांत संग्रहित हैं और जिनकी रचना प्राकृत भाषा में हुई है, ठीक है। उसके बाद जो अगला पॉइंट आता है हमारा, जैन ग्रंथों का जो अंतिम रूप से संकलन हुआ है वो ईसा की छठी सदी में वल्लभी गुजरात में किया गया है। भगवती सूत्र, आचारांग सूत्र और परिशिष्ट पर्वन, आवश्यक चूर्णी, भद्रबाहु चरित्र इत्यादि महत्वपूर्ण जैन ग्रंथ हैं, ठीक है। इसके बाद जो जैन साहित्य है, जैन साहित्य में पुराणों का भी महत्वपूर्ण स्थान है, जिन्हें चरित्र कहा जाता है, ठीक है, चरित कहा जाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब हम लोग बात करते हैं धर्मेतर साहित्य की। अभी हमने जितने भी पढ़ा है वो पढ़े हैं धार्मिक साहित्य। अब बात करते हैं हम लोग धर्मेतर साहित्य। ये धर्मेतर साहित्य पढ़ने के बाद ये लेक्चर खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्त I hope आपको इंटरेस्ट आ रहा होगा, बोरिंग ज़्यादा नहीं हो रहे होगे। और अभी तो पहला लेक्चर है तो इतना ज़्यादा आपको नहीं आ रहा होगा इंटरेस्टिंग, लेकिन आएगा, ठीक है। तो धीरे धीरे आप अच्छे से समझिएगा, इस वीडियो को एक दो बार देखेंगे तो आपको और अच्छी लगेगी, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं धर्मेतर साहित्य को। दोस्तों धर्मेतर साहित्य कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मौर्य शासन के आदर्श और पद्धति तथा विशाखा दत्त के मुद्रा राक्षस तथा क्षेमेंद्र के बृहत थामजरी, सोमदेव के कथा, मतलब जो सोमदेव हैं सोमदेव के कथा सरित सागर से मौर्यकालीन घटनाओं का पता चलता है, ठीक है। तो किन किन से, कौटिल्य के और जो हमारे किसने विशाखा दत्त, तो इन सब के बारे में हमको किसके बारे में पता चलता है, मौर्यकालीन घटनाओं के बारे में मालूम चलता है। उसके बाद जो पाणिनि है, पाणिनि के जो अष्टाध्यायी है उससे भी हमें इतिहास की जानकारी मिलती है। 5वीं सदी ईसा पूर्व के सामाजिक जीवन पर प्रकाश पड़ता है। तो जो पाणिनि है, पाणिनि से हमें किसमें 5वीं सदी के बारे में जो सामाजिक जीवन रहता था उसके बारे में हमें पाणिनि में मिलता है, ठीक है। तो पाणिनि किसने लिखी थी, तो पाणिनि लिखी थी कल्हण ने, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं जो पतंजलि है, पतंजलि के महाभाष्य, पतंजलि के महाभाष्य और कालिदास के मालविकाग्निमित्रम से शुंग वंश की जानकारी मिलती है। तो शुंग वंश की जानकारी कहाँ से मिलती है, वो मिलती है हमें मालविकाग्निमित्रम से, ठीक है, और पतंजलि के महाभाष्य से, ठीक है। तो क्लियर। तो दोस्त अभी मैं जो बता रहा था आपको कि पाणिनि किसने लिखी है वो अलग है, तो वो चीज़ गलत हो गया था, आपको बता पाया था। तो वो जो पाणिनि है, पाणिनि एक ऋषि का नाम है जिन्होंने क्या लिखी है, एक अष्टाध्यायी लिखी है, ठीक है। तो ये आप समझना, ठीक है। तो वो थोड़ा गलत हो गया था, ठीक है। तो अब आपको समझ गया होगा। अगला पॉइंट देखिए आप लोग। उसके बाद जो शूद्रक है, शूद्रक के मृच्छकटिकम तथा दंडी के दृश्य कुमार चरित्र में गुप्त समाज का चित्रण प्राप्त होता है, ठीक है, क्लियर। इसके बाद जो कालिदास हैं, कालिदास के रघुवंश से समुद्रगुप्त की दिग्विजय तथा क्षेमेंद्र का बृहत कथा मंजरी एवं सोमवेद के कथा सरित सागर से विक्रमादित्य की परंपराओं का पता चलता है, ठीक है। तो विक्रमादित्य की परंपराओं का हमें कालिदास और अन्य कवियों से हमको मिलता है, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं राजतरंगिणी के बारे में। तो दोस्त राजतरंगिणी जो है वो कल्हण ने लिखी है, जिसके बारे में हमको कश्मीर के इतिहास के बारे में मालूम चलता है। लेकिन इससे पहले जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया उसको पहले पढ़ लेते हैं हम लोग। जो हर्षचरित है, हर्षचरित किसने लिखी है, बाणभट्ट ने लिखी है। से हर्ष के उपलब्धियों का, गोड़वाहों का और बागपति कृत से कन्नौज शासक यशोवर्मन का तथा बिल्लण के विक्रमादेव चरित्र से कल्याणी के चालुक्य शासक विक्रमादित्य षष्ठ की उपलब्धियों की जानकारी मिलती है, ठीक है, क्लियर। उसके बाद जो जयानक के पृथ्वीराज विजय से पृथ्वीराज चौहान की उपलब्धियों का पता चलता है, ठीक है। तो पृथ्वीराज की चौहान की उपलब्धियों के बारे में हमें किससे मालूम चलता है? जयनायक से पता चलता है, ठीक है। जयनायक ने हमें पृथ्वीराज विजय में पृथ्वीराज चौहान के बारे में बताया है, ठीक है। उसके बाद जो कल्याण है, कल्याण की बात जो मैं अभी बता रहा था आपको, जो कल्याण ने एक पुस्तक लिखी है राज तरंगिनी, ठीक है। तो राज तरंगिनी भारतीय इतिहास का पहला प्रमाणिक ऐतिहासिक ग्रंथ है, जिसे 12वीं सदी में लिखा गया है। इसे 8 तरंगों में विभाजित किया गया है, ठीक है। इसके कितने तरंगों में विभाजित किया गया है? इसे 8 तरंगों में विभाजित किया गया है, ठीक है, क्लियर। इसको कितने भागों में विभाजित किया गया है? 8 तरंगों में विभाजित किया गया है। चलिए अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। आगे है हमारा अगला टॉपिक, अगला पॉइंट है संगम साहित्य से दक्षिण भारत के शासकों जैसे कि चोल वंश, चेर वंश, पांडे के समय के समाज, अर्थव्यवस्था तथा संस्कृति का विवरण प्राप्त होता है। तो कहाँ से प्राप्त होता है हमें? ये संगम साहित्य के दक्षिण भारत के किसमें, यही हमारे जो इतिहास है इसके बारे में हमको मालूम चलता है, ठीक है, क्लियर। किससे? संगम साहित्य से हमें पता चलता है। चलिए तो दोस्त हम लोग ने ये अच्छे से पढ़ा है। I hope कि एंड में थोड़ा सा डिफिकल्टी कॉम्प्लिकेटिव हो गया होगा, तो अगले बार में हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो दोस्त ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप अभी तक हमारे चैनल में नए हैं, अगर आप अभी तक हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और साथ में इस बेल के आइकन को भी क्लिक करिएगा, ताकि जब मैं अगली वीडियो डालूँ तो उसका बेनिफिट आपको मिल सके। तो दोस्त मिलते हैं अगली वीडियो में। हाँ, अगली वीडियो में नहीं, पहले सबसे पहले आप समझ लीजिए कि इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी तो पूरे जितने भी दोस्त हैं सारे दोस्तों को शेयर भी करिएगा ताकि सबको इसकी इन्फॉर्मेशन मिल सके। हाँ तो अब बोल देता हूँ मैं कि दोस्त मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।